नेता का मतलब होता है जो नेतृत्व कर सके।
जिसने लोगों की भलाई की है, लोग तो उसी को वोट डालेंगे ना।
और मोदी जी के अलावा गुजरात में कोई नहीं आएगा।
और हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली से उसने हिंदू साफ करने की कसम खा रखी है।
मोदी जी को भी अपनी पहचान बताने की जरूरत नहीं।
अच्छा, एमसीडी चुनाव में कौन कौन से मुद्दे देख रहे हैं आप कि जिनके आधार पर आप वोट डालेंगे?
देखिए, सीधा सा सिंपल है, जिसने काम किए हैं, जिसने कार्य किया है, जिसने लोगों की भलाई की है, लोग तो उसी को वोट डालेंगे ना। पर मैं अभी एक सवाल आपने किया था कि केजरीवाल कह रहे हैं हम पंजाब जीत गए, दिल्ली जीत गए, तो भाई वो ये नहीं कहता हम उत्तराखंड हार गए, हम ये वाला स्टेट हार गए, वो ये क्यों नहीं कहते वो लोग? तो, तो ये एक चीज़ बताओ, ये जो ये फोकी तड़ी मारते हैं, आज पंजाब वाले उनके विपरीत हैं, एंटी हैं।
लेकिन केजरीवाल तो लगातार बीजेपी पर निशाना साध रहे हैं और कह रहे हैं कि उनका मॉडल जो है, विकास का मॉडल, वो झूठा मॉडल है।
आप ये बताइए, केजरीवाल अकेला नहीं है, इनका जो ठगबंधन गठबंधन जो भी है वो सब बीजेपी को झूठा बताते हैं और उस, उनको ये बताते हैं काम नहीं कर रही है, इन्होंने कुछ नहीं किया है पब्लिक के लिए। मैं तो ये कहना चाहता हूँ, आज विदेश में कोलंबो में मोदी की जय जयकार हो रही है, शर्म करो यार, तुम अपने देश को, दिल्ली को तो संभाल नहीं पाए, पंजाब तुमसे संभला नहीं है, कम से कम मोदी से तो सबक ले लो, उनके चेले तो बन जाओ।
अच्छा, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि गुजरात और एमसीडी इलेक्शन एक साथ आम आदमी पार्टी के सर पर बैठ गए हैं। ल- पहली बार गुजरात में कदम रखा है आम आदमी पार्टी ने, तो कहीं ना कहीं पहला कदम भारी कदम हो सकता था, तो ऐसे में क्या लग रहा है कि जीत आसान होगी या कठिनाई आएंगी?
अरे पाँव भारी कदम हो सकता है, भारी कदम कैसे हो सकता है ये बताइए। गुजरात में क्या हो रहा है आपको मालूम है? गुजरात के लोगों से मैंने देखा न्यूज पे बात करते हुए कि कह रहे हैं नथिंग, मतलब नथिंग। वहां के लोग केजरीवाल जी को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे, क्योंकि वहां मोदी जी ने अच्छा काम किया है, इसलिए वहां मोदी जी को पसंद कर रहे हैं। और मोदी जी के अलावा गुजरात में कोई नहीं आएगा, इसीलिए वहां के लोगों का मानसिक जो है ना बदलने की कोशिश मत करे, झूठी चीजों का लालच देके।
अच्छा, मोदी जी ने कहा है अपने भाषण में कि मैंने गुजरात बनाया है, तो क्या उनके इस बात से उन्हें फायदा मिलेगा या नुकसान मिलेगा?
भाई जिसने बनाया है ये उसी के लिए जाएगा, और जिसने नया बनाने की कोशिश की वो बर्बाद हो जाएगा।
केजरीवाल कह रहे हैं कि उनका विकास मॉडल जो है वो झूठा मॉडल है।
अरे क्या है का विकास, किस चीज का विकास पहले बताइए। ये दिल्ली हमारा हिंदुस्तान की राजधानी है, इसको तो ऐसा खूबसूरत होना चाहिए आने वाले टाइम में लोग याद करें कि यार, यार वाकई हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली है।
गुजरात मॉडल की बात कर रहे हैं तो अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि गुजरात के स्कूल और अस्पताल की स्थिति बहुत ज्यादा खराब है।
अरे वहां दारू पिला पिला के सबको नशे में कर देंगे और गुजराती भाई फिरी फिरी पिएंगे, कहेंगे आज तो मैं पी के आ गया हूँ। ये वहां भी वही हाल कर देंगे जो दिल्ली में कितने गुर्दे खराब कर दिए इन्होंने, ऐसा सीन कर देंगे। और गुजराती भाई बहुत समझदार है, क्योंकि उनको मोदी के अलावा कुछ नहीं दिखता है और ना ही दिखना चाहिए।
लेकिन अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि मैंने जैसे दिल्ली में जीत हासिल की, ऐसे पंजाब में की, तो आप गुजरात में भी करने जा रहे हो।
दिल्ली के लोग जाग चुके हैं, उन्हें जगाने की जरूरत नहीं है। पंजाब के लोग सोए हुए थे, अब वो भी जाग रहे हैं, क्योंकि वो चिट्टा पी रहे हैं, चिट्टा पी रहे हैं। चिट्टे में कई लोग मर रहे हैं, कई लोग नशे में घर ही नहीं जा पा रहे, लड़कियां रास्ते में कह रही हैं गिरी पड़ी हैं, ऐसे ऐसे कर रही हैं, इसीलिए पंजाब का हाल बुरा कर दिया है। तो अब यही सोच रहे हैं कि चलो गुजरात वालों को समझा दिया जाए। ऐ, तो गुजरात वालों को समझाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो खुद बहुत समझदार है। हीरे की पहचान सिर्फ जौहरी ही जानता है, और वो एक जौहरी है, उन्हें पहचान बताने की जरूरत नहीं है। और ये भी कहूंगा, मोदी जी को भी अपनी पहचान बताने की जरूरत नहीं।
अच्छा, एमसीडी चुनाव की बात करें तो अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि मैं कूड़े के जो भी पहाड़ हैं उन्हें खत्म कर दूंगा, अगर बीजेपी दोबारा सत्ता में आती है तो सोलह कूड़े के पहाड़ बना देगी।
अरे गौतम गंभीर ने बहुत ज्यादा नीचे करवा दिया, गौतम गंभीर ने बहुत नीचे करवा दिया। और इनको जब इलेक्शन आता है तभी पहाड़ नजर आता है, और बाकी पहाड़ नजर नहीं आया इतने साल तक। पहले घुस जाते कूड़े के ढेर में, आज घुसे। और रही पानी के यमुना जी की बात करो, जहां कालिया नाग का वध किया था हमारे भगवान कृष्ण ने, वो तो कभी साफ ही नहीं हुई।
पंद्रह कर दिया, उन्नीस कर दिया।
वो तो
लेकिन, लेकिन केजरीवाल कह रहे हैं कि जनता ने मुझे पाँच साल दिए हैं और मैं यमुना की सफाई करके दिखाऊंगा।
अरे पांच साल दिया, पहले और दे दिया साल, ताकि वो और गंदा कर दे, और गंदा कर दे। पांच मतलब उनके बातों में ऐसे आ जाओ ताकि फिर दोबारा से ले आओ और बर्बाद कर दें सबको। हाँ
अच्छा, एक अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि मैं यमुना साफ करके दिखाऊंगा, तो दूसरी ओर बीजेपी वादा कर रही है कि हर घर पानी, हर घर नल और झुग्गी वालों को घर दूंगी। तो ऐसे में क्या
बिल्कुल सही सवाल किया आपने। यहाँ पे मोदी जी ने किसी को, कोई भी जात का क्यों ना हो, मोदी जी ने सबको आवाज दिया है। और दिल्ली में भी बहुत लोगों को अच्छे अच्छे फ्लैट बना के दे रहे हैं, ठीक है ना, बहुत बढ़िया बढ़िया फ्लैट बना के दे रहे हैं मोदी जी, और कर रहे हैं वो, ठीक है ना।
दिया उन्होंने फ्री दे के दिल्ली की जनता विकलांग हो गई। क्यों?
तो गुजरात में भी तो फिर इन्हीं वादों के साथ वो उतर रहे हैं।
गुजराती
दिल्ली के अंदर चुनाव के अंदर में खाली लेडीज वोट दिए थे कि लेडीज के लिए वो खाली बस फ्री किया और बाकी जेंट्स का क्या क्या था? हाँ? आपने जो पाँच वाली टिकट दस की कर दी है, क्यों जेंट्स का आप खाली लेडीज खाली लेडीज वोट डाला, दिल्ली के अंदर भी जेंट्स भी डाला था ना, हाँ? तो क्यों ये लेडीज के लिए फ्री कर दिया, जेंट्स के लिए टिकट बढ़ा दिए?
आज एक डीटीसी में बस खरीदी इन्होंने, एक बस खरीदी, बताओ। जो आई है इलेक्ट्रिकल बस जो आई है वो मोदी जी ने दी है, इन्होंने झंडी लहरा दी जी मैंने दे दी। ये हर जगह झंडी लेके पहुंच जाते हैं, चाहे वो मेट्रो हो चाहे वो बसें हो।
आपने भी इनसे बोला कि दिल्ली में गंग, केजरीवाल ने गंगा साफ करी नहीं करी, इसका तो मुझे पता नहीं जी, गंगा तो साफ हो ही नहीं है। लेकिन दिल्ली के यमुना, यमुना वो भाई गंगा हमारे लिए पूजनी है, उतनी यमुना लिए यमुना, यमुना मियाँ पूजनी है। उसने हिंदुस्तान के अंदर और हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली से उसने हिंदू साफ करने की कसम खा रखी है कि दिल्ली के अंदर से मैं कैसे ये सनातनियों को साफ करूं, क्योंकि ये मेरे को हराने में लग रहे हैं। आज देश में, आज दिल्ली के अंदर एक संगम विहार में एक वीडियो वायरल है, संगम विहार में बहुत लोगों ने देखी भी होगी। वो मुसलमान लेडीज पता क्या बोल रही है, हिंदुओं से अपील कर रही है, हिंदू अगर तुमने केजरीवाल को वोट दे दिया तो तुम हमारे सबसे बड़े दुश्मन हो गए। लेकिन मुसलमान लेडीज क्यों बोल रही है इस बात को, कुछ सोच रहे हो भाई नेरेटिव, ये समझो कि उन्होंने पता कि तुम हमारे हिंदू ना, तुम हम मुसलमानों की दुर्गति कर दोगे। केजरीवाल मुसलमानों के लिए भी खतरनाक साबित हो रहा है। आज संगम विहार में एक लेडीज बोल रही है और उस लेडीज ने ये बात भी बोली है कि मैं सारी देश की मुसलमान औरतों से बोलना चाहती हूँ, जिस आदमी ने त्रिपल, ट्रिपल तलाक से हमें बचाया, तीन तलाक से बचाया, से बचाया, तो हम तो अपने आप को उससे सेव करें। ये केजरीवाल उन सब, उन सब कानूनों को ना दोबारा से ख़त्म कर देगा। आज मैं बताना चाहता हूँ, इस देश का मुसलमान भी ये बात, बात चाहता है कि देश के अंदर बीजेपी सरकार बने रहे, क्योंकि जो हमारे मोदी जी है वो जब मंच से बोलते हैं ना तो यूं नहीं बोलते मैं देश के 100 करोड़ हिंदुओं की बात कर रहा हूँ, वो सीधे 130 करोड़ बोलते हैं।
अच्छा, मेरा आपसे सवाल है कि बीजेपी ने अपने एमसीडी कैंडिडेट में मुस्लिम कैंडिडेट को भी टिकट दिया है, तो कहा जा रहा था कि जहां बीजेपी से मुस्लिम पक्ष नाराज जताया जा रहा था, तो इनके टिकट देने के बाद क्या कहीं ना कहीं मुस्लिम वोट उन्हें मिल पाएगा?
नहीं मिल पाएगा मैम, नहीं मिल पाएगा
एमसीडी में चार अपने मुस्लिम कैंडिडेट को उतारने की क्या रणनीति हो सकती है?
मैम, पता नहीं क्या मिल पाएगी, पर वो पर बीजेपी को कभी सपोर्ट नहीं करेगा देश का मुसलमान, ये गारंटेड है। और केजरीवाल जी इस बात को अच्छी तरह जानते हैं, इसलिए अभी आपने, मैं तीन चीज़ तीन चार चीज़ बताना चाहता हूँ जो केजरीवाल जी ने आधी अधूरी बताई, मैं उसे पूरा कर देता हूँ। देखो, केजरीवाल जी दोनों हाथों में ना लड्डू चाहते हैं। मैडम, इस भारत में ना, इस भारत में ना राजनीति ना, ये पूरा देश ना धर्म धर्मों की राजनीति कर रहा है। एक मुसलमान को सपोर्ट कर रहा है, एक हिंदुओं को सपोर्ट कर रहा है। एकमात्र भारत का नेता ऐसा है जो दोनों दोनों को बेवकूफ़ बना रहा है, हिंदुओं को भी मुसलमानों को भी। मैं बता देता हूँ आपको कारण। मैडम देखो, अभी एक गुजरात में बिल्किस बानो का केस चल रहा है, आपको पता होगा, चल रहा है ना मैम। आपने एक भी ट्वीट देखा अरविंद केजरीवाल जी की तरफ से? क्यों नहीं देखा? कारण, कोई भाई मुसलमान खड़ा हो यहाँ तो भाई एक बार आके बता दो ना भाई मेरे तक कारण, कोई केजरीवाल का।
मुस्लिम वोट कट जाएंगे उसके, मुस्लिम वोट कट जाएंगे, कट जाएंगे अगर वो ट्वीट कर देगा तो।
हाँ हाँ नहीं, अरे क्यों कट जाएंगे यार? अरे भाई, भाई सुनो मैडम, मेरी बात सुनो, मैडम सुनो, बिल्किस बानो के बारे में अगर वो करता है ना तो वोट मिलेंगे, कटेंगे नहीं।
सीधा बोल रहा हूं मैं
देखो ठीक है, जैसे कांग्रेस कर रही है, कांग्रेस
अगर वोट मिलेंगे तो उन्हें तो ट्वीट करना चाहिए था।
वो नहीं करेगा ना मैम, लेकिन फिर हिंदुओं के वोट कट जाएंगे ना, हिंदुओं के वोट कट जाएंगे। कारण क्या है मैडम, इसको दोनों चाहिए, दोनों हाथों में कचौरी खानी है, दोनों हाथों में लड्डू चाहिए। आपने बताओ, यो अभी यो अभी इसका एक नेता था, यो धर्मांतरण करवा रहा था, हिंदुओं का धर्मांतरण करवा रहा था ना, राजेंद्र पाल गौतम धर्मांतरण करता, वो धर्मगुरु है मैडम, वो धर्मगुरु है क्या? आप मेरे से बताओ मैडम, जो आदमी, आप मेरे से एक बात बताओ, जो आदमी धर्म की किताब नहीं जानता, जो धर्म को नहीं जानता, उसका मतलब क्या है धर्म के बारे में टिप्पणी करने का? क्या भागवत गीता पढ़ी है उन्होंने? वेदों को तो छोड़ ही दो, गीता का, गीता के दस श्लोक याद नहीं होंगे उनको। जो धर्मांतरण करवा रहे हैं, किस बेसिस पर धर्मांतरण करवा रहे हैं मैम? सिर्फ पैसे, सिर्फ मलाई चाटनी है मैम इन लोगों को। आप देखो, आपने केजरीवाल हनुमान मंदिर दे, में देखा था चांदनी चौक के इलेक्शन के टाइम में, उसके बाद पिछले सात सालों में कभी देखा आपने वो? देखा आपने कभी मीडिया में देखा हो या कभी जाते हुए देखा हो? नहीं है ना। सिर्फ चुनाव के टाइम हनुमान जी याद आए ना इनको। इनका एक नेता है गोपाल इटालिया, गुजरात की AAP पार्टी का प्रेसिडेंट है मैम वो, उसने क्या बोला है अभी अभी ट्वीट करा है, उसने ट्वीट करके बोला है कि हिंदुओं के जो मंदिर है ना वहाँ लेडीज सेफ नहीं है। मैडम अब आप बताओ, इस तर्क को आप कैसे जस्टिफाई करोगे? ये जस्टिफाई जस्टिफेबल है? आप एज ए वुमेन, आप भी वुमेन हो ना, क्या आपको लगता है कि वुमेन की temple is unsafe for women? अब मैम ये जस्टिफेबल नहीं है तो वो झूठ क्यों बोल रहा है मैम? क्यों बोल रहा है झूठ मैडम? ये अट्ठारह हज़ार रुपये देता है ना मंदिर के मौल, उसको मस्जिद के मौलवियों को, मंदिर के पुजारियों को क्यों नहीं दे रहा? क्यों नहीं दे रहा? सांप्रदायिक सौहार्द कौन बिगाड़ रहा है? सांप्रदायिक सौहार्द कौन बिगाड़ रहा है? अब मेरे जैसा भाई, मेरे जैसा भाई, मेरे जैसा भाई जिसके दिल में दर्द होगा कि उसके पुजारी को पैसे नहीं मिल रहे, दूसरे धर्म वाले को मिल रहे हैं, तो मैं दूसरे धर्म वाले के बारे में कुछ बोलूंगा तो वो धर्म वाला क्या कहेगा, ये मेरे विरोधी है। सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने का काम किसने करा? किसने करा? इस नेता ने, इन नेताओं ने। ये नेता सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ देते हैं, उसके बाद उसके बाद उसके उसके बाद कहते हैं ये तो देश, ये तो रेडिकलाइजेशन हो रहा है, रेडिकलाइजेशन। अरे रेडिकलाइजेशन तुम ही तो फैला रहे हो भाई, तुम सबको दे दो तनख्वाह, तुम सबको तनख्वाह दे दो।
क्या क्या वो दोनों पक्षों के वोट एक साथ लेकर जा पाएंगे?
मैडम उसको कहीं के वोट नहीं मिलेंगे, वो बेवकूफ बना रहा है जनता का, वो आज से नहीं बना रहा, पिछले जब से उसकी सरकार आई है ना वो जब से पागल बना रहा है। आप एक बात बताओ मैडम मेरे को, अगर मैंने अगर मैं गांव के सरपंच का चुनाव लड़ रहा हूँ, अगर मैंने कुछ काम करा होगा तो गांव वाले मेरे को अपने आप ही वोट दे देंगे ना मेरे काम के नाम के ऊपर। या मैं यूं कहूँ कि भाई मैं गांव में मैं बस की टिकट फ्री कर रहा हूँ, बिजली फ्री कर रहा हूँ, पानी फ्री कर रहा हूँ, सबके घर में पाँच पाँच सौ रुपये रोज मेरी तरफ से, तो, तो मैं चुनाव जीत ही जाऊंगा। दारू पीने वाले को रोज दारू पिला दो, वो आपको वोट दे देगा। इसमें तूने क्या करा भाई, तू अपनी बताना, ऐसे तो मैं भी सीएम बन जाऊंगा। मैं गद्दी पे बैठ के आप लोगों से पैसे इकट्ठे ले लूँ, कर कर लूँ, टैक्स पर कैपिटा कलेक्ट करके, और फिर उसके बाद कह दूँ भाई मैं फ्री दे रहा हूँ सबको, तो मैं मैं भी चुनाव जीत जाऊंगा। इसमें उसने क्या करा?
पागल बना रहा है जनता का, जनता का पागल बना रहा है।
केजरीवाल कह रहे हैं कि कांग्रेस को वोट मत दीजिए क्योंकि कांग्रेस को वोट देना बीजेपी को वोट देने के बराबर।
अरे मैडम पागल, मैं, मैं, मैं लग रहा अरविंद केजरीवाल जी कुछ भी कह रहे हो, मैं उसकी किसी बात पे विश्वास नहीं करता, ना ही मैं उन्हें नेता मानता। मैं इस भारतवर्ष में सिर्फ एक ही आदमी को नेता मानता हूँ। नेता का मतलब होता है जो नेतृत्व कर सके, और मुझे अरविंद केजरीवाल जी के अंदर कोई नेतृत्व के गुण नहीं मिलते। मैम सिर्फ योगी आदित्यनाथ जी को मानता हूँ मैं नेता, सिर्फ जो नेतृत्व के गुण रखते हैं। मेरे को और इस देश में कोई नेता नहीं लगता, क्योंकि वही आदमी ऐसा है जो आदमी अपने, अपनी विचारधारा से स्पष्ट है। जो आदमी अपनी विचारधारा से स्पष्ट नहीं है ना, वो नेता बनने लायक नहीं है इस देश में। आप मेरे को एक बात बताओ मैडम, एक चीज़ और बताओ, एक चीज़ और मैडम, अरविंद केजरीवाल जी नोट पे लक्ष्मी जी की फोटो लगा रहे थे। मैम कहाँ, कहाँ, कहाँ से जस्टिफेबल है गणेश और लक्ष्मी जी की? मैडम आप मुझे एक बात बताओ, वो कह रहे हैं कि इंडोनेशिया में गणेश जी की, अ, गणेश जी का चिन्ह हो सकता है तो भारत में क्यों नहीं हो सकता? ये यहाँ तक उन्होंने बात खत्म कर दी। अब देश का जो आम नागरिक है उसको क्या लगेगा, यार बड़ा पढ़ा लिखा आदमी है और बड़ी, अ, बड़ी तमी, अ, तहजीब की बात कर रहा है कि यार इंडोनेशिया में लग सकते हैं तो यहाँ क्यों नहीं लग सकते? मैम इंडोनेशिया मुस्लिम कंट्री है, वहाँ अस्सी परसेंट से ज़्यादा जनसंख्या मुसलमानों की है। वहाँ की करेंसी पे गणेश जी का, गणेश जी की फोटो है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो गणेश जी को पूजा करते हैं। जो अरविंद केजरीवाल जी ने बात नहीं बताई, मैं वो बता रहा हूँ। मैम वो गणेश जी की फोटो इसलिए है क्योंकि वो भारत की जो संस्कृति है ना, जो पूर्वज है, वो उसे अपना पूर्वज मानते हैं। वो गणेश जी की पूजा नहीं करते। इस्लाम में सिर्फ गॉड एक है, अल्लाह, वो उसके अलावा किसी की वर्शिप नहीं करते। तो अगर वो किसी की वर्शिप नहीं करते तो आप इंडोनेशिया का एग्जाम्पल देके वोट बैंक कलेक्ट करने का काम कर रहे हो क्या गुजरात में? पागल बना रहे हो। इंडोनेशिया में कौन सी करेंसी है? रुपया। रुपया एक डॉलर कितने रुपया के बराबर है? सॉरी मैम, सॉरी, एक रुपया कितने, एक डॉलर कितने रुपया के बराबर है? पंद्रह सौ, पंद्रह सौ। तो आप क्या भारत की करेंसी को पंद्रह सौ रुपया के बराबर ले जाना चाह रहे हो? पागल बना रहे हैं मैम जनता का। आप, मैं, मैं उनको ये कहना चाहता हूँ, मैं, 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 मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि आप, आपको वोट चाहिए ना तो आप नोटों पे ना देखो मैडम, एक नोट कहाँ कहाँ जाता है।
धार्मिक कार्ड खेल रहे हैं चुनाव,
देखो हम हिंदू हैं मैडम, हमारे देश में ना अगर, अगर, अगर किताब गिर जाती है ना हमारे हाथ से तो हम किताब को भी चुचकार के जाया करते हैं। और लक्ष्मी गणेश तो हमारे, हमारे देश में पूजे जाते हैं मैम। जो नोट, जो नोट, जो नोट दारू के ठेकों पे चलता हो, नशे की दुकानों पे चलता हो, और उससे हर ऐसे काम किए जाते हो जो समाज से खराब हो सके, मैम उस, उस नोट पे गणेश और लक्ष्मी की फोटो की कोई कल्पना भी नहीं कर सकता, जो इसने बात कही है। और दूसरी बात मैडम, सिर्फ वोट बैंक पॉलिटिक्स का कुछ अपनी छपवा लो ना मैडम।
कहीं ना कहीं उनके इस वो इस कथन से, उनके इन बोल से कहीं ना कहीं उनके चुनाव में उनके वोट कट नहीं सकते।
मैं मैम कटेंगे नहीं, वो उसने आधी अधूरी बात बताई है ना, जनता को पूरी बात पता ही नहीं है। अगर जनता को पूरी बात पता होती तो कटे पड़े हैं वोट, तो पागल बना रहा है जनता का। इंडोनेशिया कोई गणेश की पूजा थोड़ी करता है, तो वो तो कह रहा है इंडोनेशिया में लगाते हैं तो भारत में क्यों नहीं लग सकती? अरे तो इंडोनेशिया वर्शिप थोड़ी करता है गणेश जी की। अगर इंडोनेशिया वर्शिप करता है तो बात कर। और इंडोनेशिया का कंपेरिजन हो रहा है क्या भारत से? मैडम एक डॉलर पंद्रह सौ, पंद्रह सौ रुपया के बराबर है, कहाँ से, कहाँ से कंपेरिजन हो जाएगा? और दूसरी बात मैडम, मैं इनसे यूं कहना चाहता हूँ अरविंद केजरीवाल जी से, भैया अपनी फोटो छपवा लो आप नोट पे, मैडम आप थूक लगा रहा है कोई, थूक लगा के नोट गिन रहा है, गणेश की, गणेश जी के भगवान के ऊपर थूक लगाएगा क्या आदमी? मैडम भगवान को भगवान की जगह रहने दो ना, क्यों पागल बना रहे हो आप? अपनी फोटो लगा लो, मैं उसके ऊपर जूता रख दूंगा।
देखा आप सभी ने किस तरीके से दिल्ली की जनता ने चुनाव को लेकर अपनी राय रखी और आम आदमी पार्टी ने जिस तरीके से वादे दिल्ली में किए थे उसी आधार पर गुजरात और एमसीडी में चुनाव लड़ने की तैयारी वो कर रही है। तो कितने वादे उन्होंने दिल्ली में पूरे किए हैं और कितने वादों पर आम आदमी पार्टी खड़ा उतर के आई है, ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिएगा The News15 के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं अंजलि राठौर, कैमरा पर्सन मिथिलेश के साथ, The News15.